नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Study Glows पर। दोस्तों, कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि चाइना कभी भी कॉपी करने के अंदर पीछे नहीं है। यहाँ तक कि एप्पल कंपनी के जो मोबाइल फोन्स आते हैं, आईफोन्स आते हैं, उनकी भी कॉपी चाइना ने की है। आप लोग कभी नेपाल घूमने के लिए गए होंगे, वहाँ पर जो लोकल मार्केट्स हैं वहाँ पर मोबाइल फोन्स के कई कॉपी आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं। आप जैसा भी मोबाइल चाहेंगे उसका स्टिकर लगाकर आपको बेच दिया जाता है। लेकिन पाकिस्तान भी इस क्रम में पीछे नहीं है। लेकिन पाकिस्तान ने मोबाइल फोन्स की कॉपी नहीं की है। भारत के अंदर एक चावल की किस्म होती है पूसा बासमती, पूसा बासमती की किस्म को कॉपी किया है और पाकिस्तान की खुद की लोकल मार्केट में और यहाँ तक कि एक्सपोर्ट भी उसने यूरोपियन कंट्रीज के अंदर किया है। भारत का जो मार्केट है वेस्टर्न एशिया का, क्या वाकई में पाकिस्तान उसको खराब कर सकता है? इस बारे में हम लोग चर्चा करेंगे कि क्या भारत ऐसे कोई कदम उठा सकता है जिससे कि पाकिस्तान ये जो इलीगल अनलॉफुल जो एक्टिविटीज कर रहा है, क्या इसके ऊपर हम लोग कोई कंसर्न या फिर हम लोग कोई कार्रवाई कर सकते हैं, डब्ल्यूटीओ में जा सकते हैं या फिर इसके अलावा किसी दूसरी संस्था में जा सकते हैं ताकि पाकिस्तान भारत की ये जो मार्केट है basmati rice की, इसको खराब ना कर सके। चलिए चर्चा करेंगे इसमें आगे हम लोग। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि Indian agriculture research institute IARI, जिसके हेडक्वार्टर्स दिल्ली के अंदर है, और हाल ही में उसने कहा है कि पाकिस्तान जो कि इलीगल कल्टीवेशन कर रहा है basmati rice की और भारत के जो मार्केट है इसको कहीं ना कहीं खराब वो कर रहा है। पाकिस्तान के अंदर खास तौर पर यूट्यूब जो वीडियोस हैं उनके द्वारा ये पता लगा है कि पाकिस्तान के यूट्यूबर्स ऐसा वहाँ पर इंटरप्रेट कर रहे हैं कि पाकिस्तान बासमती जो राइस एक्सपोर्ट है इसको लेकर बहुत ज्यादा बूम पर है और पाकिस्तान के अंदर जो चावल की किस्म है वो बहुत अच्छे से फलीभूत हो रही है। पाकिस्तान के कुछ क्षेत्र हैं जैसे मुल्तान आप लोग देख लीजिए, बहावल नगर आप लोग देख लीजिए, हफीजाबाद, यहाँ पर वो जो basmati rice की जो किस्म है उसका कल्टीवेशन हो रहा है और फिर बाहर मार्केट के अंदर एक्सपोर्ट उसका हो रहा है। दोस्तों, हाल ही में हमने 75 डेज हार्ड चैलेंज सक्सेसफुली कंप्लीट किया है, आप लोग इसको जरूर ज्वाइन कीजिए। अगर आप लोगों को लगता है कि वाकई में अगर आप लोग आगे जाकर इस एडिक्शन के अंदर फंस सकते हैं, पॉर्न एडिक्शन के अंदर, या फिर अभी फंस चुके हैं, इससे बाहर निकलना चाहते हैं और निकलने के बाद ये देखना चाहते हैं कि will power, concentration, focus इसमें कितना, कितना इंप्रूव होता है, तो आप लोग जरूर इसको ज्वाइन कीजिए। थ्री फिफ्टी रुपीज के अंदर आप लोग को ये कोर्स मिलेगा पर डे 4.6 रुपीज के अंदर, मात्र केवल 4.6 रुपीज के अंदर आप लोगों के लिए 75 टेक्निक्स आप लोग को बताई जाएँगी अगले 75 डेज के अंदर। तो मेरा ये मानना है कि आप लोगों को लाइफ में एक ना एक बार ये चैलेंज जरूर लेना चाहिए। आप लोग Telegram channel Deepak Indra official पर मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए आखिरकार देखते हैं कि कंसर्न क्या हुआ है। देखिए, भारत के अंदर चावल का जो एक्सपोर्ट मार्केट है वो कहीं ना कहीं 5% अभी हाल ही के अंदर डाउन हुआ है।
और ये हुआ है अप्रैल जनवरी 2023-24 के अंदर। अगर हम लोग एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मतलब सभी एग्रीकल्चर जो गुड्स हैं सभी को अगर हम लोग काउंट करें तो उसमें प्रोड्यूस जो एक्सपोर्ट है वो भी कम हुआ है 9.7 परसेंट। लेकिन क्या वाकई में पाकिस्तान के द्वारा जो basmati rice का एक्सपोर्ट किया जा रहा है उसी कारण है, या फिर इसके लिए और भी कोई रीजंस हो सकते हैं? यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि जो basmati rice है इसका एक्सपोर्ट पहले की तुलना में कहीं ना कहीं जंप हुआ है 22.2 परसेंट। लेकिन देखिए, पाकिस्तान हमेशा भारत को कॉपी करता हुआ आया है। आप लोग को पता होगा कि पाकिस्तान की करेंसी बहुत ज्यादा जो है वो गिर चुकी है। ये मान के चलिए कि इंटरनेशनल मार्केट के अंदर पाकिस्तान की जो करेंसी है उसकी कोई वैल्यू ही नहीं रह गई है, वो बहुत हद तक कम हो चुकी है। एक चार्ट आप टेबल आप लोग के सामने है जहाँ पर दो वैरायटीज आप लोग को बताई गई हैं, नॉन बासमती और बासमती। इसमें अगर हम लोग देखें कि नॉन बासमती जो है इसकी क्वांटिटी धीरे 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 बढ़ती हुई चली जा रही है। एक लगातार इंप्रूवमेंट जो है वो यहाँ तक 2022-23 तक आप लोग को देखने को मिल रहा है। अगर हम लोग क्वांटिटी के टर्म्स में बात करें, अगर वैल्यू के टर्म्स में बात करेंगे तो वो भी इसके अकॉर्डिंग जो है वो बढ़ता हुआ ही जाएगा। लेकिन 2022-23 और 23-24 में आप लोग देखेंगे कि यहाँ कहीं ना कहीं गिरावट दर्ज की गई है quantity, in terms of quantity. वहीं पर अगर हम लोग बासमती की बात करें तो बासमती को लेकर कोई खासा गिरावट जो है वो नहीं हुई है और 2022-23 और 23-24 के अंदर भी यहाँ पर लगातार जो है वो वृद्धि दर्ज की गई है। लेकिन ये जो गिरावट है वो बेसिकली भारत के द्वारा जो एक्सपोर्ट मार्केट है उसके ऊपर बैन लगाया गया था कि भारत जो है वो चावल को लेकर एक्सपोर्ट नहीं करेगा और उसके चलते 22, 23 और 23-24 के अंदर इतनी गिरावट जो है दर्ज की गई है। लेकिन यहाँ से हम लोग ये तो अंदाजा लगा सकते हैं कि भारत का जो चावल का एक्सपोर्ट है वो बहुत बड़ा मार्केट है भारत को लेकर, और खास तौर पर भारत वेस्टर्न जो एशियन कंट्रीज हैं वहाँ पर अपने चावल को एक्सपोर्ट करता है। लेकिन क्या नेबरहुड जो थ्रेट है वो भारत के लिए कंसर्न हो सकता है? क्या वाकई में एक सोचने का विषय है? देखिए, अगर हम लोग किसी भी फसल को उगाते हैं तो हमारे लिए जो बीज है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मान लीजिए कि किसी भी फसल का बीज ही अगर आपने कॉपी कर लिया है या वहाँ से चुरा लिया है और अपने देश के अंदर आप लोग लेकर आए हैं, तो वो जो चावल की किस्म है वो आपके देश के अंदर उगना शुरू हो जाती है। तो सबसे पहला कंसर्न ये होता है कि सीड को वो कॉपी कर लेते हैं और फिर अनलॉफुल कल्टीवेशन वहाँ पर करना शुरू कर देते हैं। जैसे आप लोगों ने जीआई टैग का नाम सुना होगा, ज्योग्राफिकल इंडिकेटर। मान लीजिए कि हम लोग बीकानेरी भुजिया की बात करें तो बीकानेरी भुजिया जो है इसको स्पेसिफिक एरिया के अंदर जीआई टैग दिया गया है। अगर दूसरे किसी एरिया के अंदर उसको अगर मान लीजिए बनाया जाएगा तो वो फिर जो पहले से बीकानेरी भुजिया जहाँ पर बन रहा है उसको नुकसान हो सकता है। तो बेसिकली क्या होता है कि एक एरिया पर्टिकुलर वहाँ पर अलॉट कर दिया जाता है। तो सीड प्राइसी piracy और अनलॉफुल कल्टीवेशन जो है ये पाकिस्तान धीरे धीरे इसको बढ़ाता जा रहा है और खास तौर पर basmati rice को लेकर भारत के लिए कंसर्न है कि आखिरकार वो basmati rice को लेकर ये piracy क्यों बढ़ा रहा है। देखिए, पाकिस्तान ये चाहता है कि कहीं ना कहीं वो वो जो वेस्टर्न कंट्रीज है वहाँ पर भी वो डोमिनेट करना शुरू कर दे। अच्छा, मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बताया था पूसा बासमती को लेकर।
देखिए, बासमती की एक किस्म आती है पूसा बासमती, जो कि भारत ने ही इसको ईजाद किया है और इसकी कई सारी वैरायटीज आती हैं, जैसे P B one one two one है, P B one seven one eight है, P B one eight eight five है, P B one five zero nine है, P B one six nine two है, P B one eight four seven. तो जितनी भी किस्में आप लोग देख रहे हैं, आप लोग ये एक चीज यहाँ पर अज्यूम करेंगे कि जो ट्रेडिशनल वैरायटीज हैं उनका एक्सपोर्ट अगर आप लोग यहाँ पर देखेंगे या हम लोग प्लांटेशन देखेंगे तो बहुत कम है, जबकि पूसा बासमती का यहाँ पर देखिए आप लोग, पंजाब है, हरियाणा है, उत्तर प्रदेश है, खास तौर पर यहाँ पर देखिए पंजाब के अंदर यानी कि रिकॉर्ड दर्ज यहाँ पर है। तो जो पूसा बासमती की जो किस्म है इसको भारत के अंदर बहुत तादाद के अंदर उगाया जाता है, जबकि ट्रेडिशनल जो वैरायटीज हैं इनकी उत्पादन क्षमता बहुत कम है। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि ये फसल हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन क्या वाकई में आखिरकार ये जो ब्रीड पूसा बासमती जो हमने ईजाद की थी, क्या इस, इसके बारे में स्पेशल क्या है? देखिए, इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो आए दिन कोई ना कोई नई फसल जो है इसको बाजार के अंदर उतारता है। बहुत सारे एक्सपेरिमेंट हम लोग करते हैं, इन्वेंट्री के ऊपर हमारा बहुत पैसा खर्च होता है, हम लोग आर एन डी के ऊपर बहुत पैसा खर्च करते हैं और बाद में पता चलता है कि किसी दूसरे देश ने हमारे ही देश की जो किस्म है इसको कॉपी कर लिया है, तो हमको बहुत नुकसान इसके बारे में होता है। जैसे हम लोग बात करें कि जो ट्रेडिशनल टॉल बासमती, आप लोगों ने देखा होगा कि चावल की किस्म जो होती है वो बहुत लंबी होती है, उसकी कई सारी वैरायटीज होती हैं जिसको हम लोग कहते हैं तारावरी और देहरादूनी, सी एस आर थर्टी है, बासमती थ्री सेवेंटी है, ऐसी कई सारी किस्में हैं जो कि ट्रेडिशनल तौर पर बासमती की वैरायटीज हम लोग देखते हैं। वैसे तो इसको हम लोग कम उगाते हैं, खासतौर पर हिमाचल प्रदेश के अंदर, हरियाणा में, पंजाब के अंदर, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं हमको एक फूड क्रॉप के तौर पर ये इस्तेमाल तो करनी ही होती है। इनकी लो यील्डिंग होती है और लगभग 155 से 160 दिन के अंदर जाकर ये किस्म जो है वो तैयार होती है, तो बहुत कम क्वांटिटी इनकी जो है क्विंटल्स के अंदर वो तैयार होती है। हम लोग कहीं ना कहीं इससे ऊपर उठना चाहते थे और इसीलिए हमने पूसा बासमती की जो अलग-अलग किस्में हैं इनको बनाया। जैसे पी बी वन है, पूसा बासमती वन है, इसको हमने कॉमर्शियल कल्टीवेशन किया था, रिलीज किया था 1989 के अंदर, और इसके जो डेज हैं, यील्डिंग जो है वो 25 से 26 क्विंटल्स है, और जबकि ये 135 से 140 दिन के अंदर तैयार हो जाती है। वहीं पर आप लोग देखेंगे कि जो ट्रेडिशनल जो basmati rice की किस्में थी वो 155 से 160 दिन में तैयार हो रही थी, वहीं पर ये जो पूसा बासमती हमने ईजाद की थी वो बहुत कम समय के अंदर और ज्यादा यील्डिंग पावर उसकी थी। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि इसके बाद में हमने 2003 के अंदर P B one one two one को ईजाद किया, पी बी सिक्स है, P B one five zero nine है, P B one one two one है। तो ऐसा हमने बहुत सारी किस्में जो है वो आगे जाकर तैयार की ताकि हमारा जो एक्सपोर्ट है वो और बढ़ सके और इंडियन डोमेस्टिक मार्केट जो है वहां पर हम लोग अपनी रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर सकें। लेकिन पाकिस्तान ने ये 2013 के अंदर पी बी वन वन जो है वो पायरेटेड हमारी कॉपी किया और उसको मार्केट में उतार दिया। यही नहीं पीबी वन फाइव ज़ीरो नाइन जो है इसको भी कॉपी किया। तो रिसेंटली हम लोग को ये पता लगा कि यूट्यूबर जो है यूट्यूब वीडियोस के थ्रू वहाँ पर वो अपनी फ़सल की बहुत तारीफ़ कर रहे थे। देखो, हमने जो है वो बासमती की किस्म इस तरीके से बनाई है और इसको एक्सपोर्ट कर रहे हैं। फिर जाकर हमको पता लगता है कि इन्होंने कुछ किस्में जो हैं, इनको भारत से कॉपी किया है और उनको मार्केट के अंदर उतार दिया है। पाकिस्तान की अगर बात करें तो पाकिस्तान का जो बासमती एक्सपोर्ट है, वो पहले की तुलना में कहीं गिरा है। अगर हम लोग दो हज़ार इक्कीस बाईस की बात करें तो 5.95 से वो 7.58 लाख टन जो है, इतनी वैल्यू के अंदर गिरा है। वहीं पर अगर जुलाई फरवरी दो हज़ार तेईस चौबीस की बात करें तो वहाँ पर भी डाउनफॉल जो है यानी कि अगर थोड़ा सा हम लोग देखें इजाफा ज़रूर यहाँ पर हुआ है है ना? तो बेसिकली पाकिस्तान कहीं ना कहीं basmati rice का जो मार्केट है, भारत का मार्केट, उसको कहीं ना कहीं तोड़ना चाहता है, क्योंकि भारत और पाकिस्तान दो ही यहाँ पर प्लेयर है मार्केट के अंदर जो कि basmati rice को ग्रो करते हैं, ठीक है? लेकिन बस बात यह है कि पाकिस्तान का जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है, rice research institute at Kala Shah Kaku near Lahore के अंदर, उन्होंने सबसे पहले 1996 के अंदर इस ब्रीड को, जो कि ट्रेडिशनल ट्रेडिशनल तौर पर थी, इसको क्या किया था, इंडियन मार्केट के सॉरी पाकिस्तान के मार्केट के अंदर रिलीज़ किया था और उसको सुपर बासमती जो है वो इन्होंने नाम दिया था। इसके बाद में इनका जो मार्केट है पाकिस्तान का, वो है यूरोपियन यूनियन, खासतौर पर यूनाइटेड किंगडम्स के अंदर market for brown brown basmati rice जो है वहाँ पर इनको ये क्या करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं। अगर हम लोग भारत की बात करें तो भारत जो है वो वेस्टर्न एशियन कंट्रीज़ के अंदर अपना मार्केट बनाने की कोशिश कर रहा है। वो है साउथ अरेबिया, ईरान है, इराक है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, तो वहाँ पर भारत का एक्सपोर्ट काफी हद तक होता है। तो कहीं ना कहीं आगे आगे चलकर ये हो सकता है कि पाकिस्तान हमको जो है वो इसी मार्केट में कंपटीशन देना शुरू कर दे और जो किस्म हमने बनाई थी पूसा बासमती, इसको कहीं ना कहीं वो अपनी बताना शुरू कर दे। तो इसको लेकर भारत अगर कर, करे तो आखिरकार क्या करे, मतलब भारत के पास में कौन-कौन से उपाय हैं? तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि भारत ने एक कानून बनाया था, protection of plant varieties and farmers right act, जो कि 2001 के अंदर बनाया गया था। इसके तहत भारत कहीं ना कहीं अपनी बासमती की जो वैरायटीज है इनको अगर इंटरनेशनल जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वहाँ पर लेकर जाए कि यार पाकिस्तान जो है वो हमारे जितने भी बीज हैं, फ़सलें हैं, इनकी किस्में जो हैं, ब्रीड्स हैं, इनको कॉपी कर रहा है, तो वहाँ पर जाकर कहीं ना कहीं कंसर्न जो है मार्केट में उठ सकता है। यहाँ तक कि सीड्स के लिए भी एक्ट बनाया गया था 1996 में, ताकि कोई भी इनकी piracy ना कर सके, कोई भी इनकी कॉपी ना कर सके। और एक ज्योग्राफिकल इंडिकेशन आप लोगों को मैंने पहले ही बताया है कि जीआई टैग जो है वो किसी भी फ़सल के लिए या किसी भी स्पेसिफिक प्रोडक्ट के लिए दिया जाता है, ताकि वहाँ पर उसी एरिया के अंदर उसको प्रोटेक्ट कर सके। तो भारत के अंदर लगभग सात स्टेट्स ऐसे हैं, जैसे पंजाब है, हरियाणा है, हिमाचल प्रदेश है, दिल्ली है, उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश है। तो यहाँ पर जो है जम्मू कश्मीर के दो डिस्ट्रिक्ट्स हैं। तो बेसिकली यहाँ पर क्या होता है कि हम लोग ये जो चावल की किस्में हैं इनको उगाते हैं।
भारत जो है इनको लेकर काफी कंसर्न है। भारत इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के तहत यानी कि वायलेशन का मुद्दा उठा सकता है और उठाने के बाद इसको वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर लेकर जा, जो है जा सकता है कि पाकिस्तान जो है वो हमारा कहीं ना कहीं मार्केट खराब कर रहा है अपनी piracy को लेकर। तो पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान ने कहीं ना कहीं भारतीय जो एक्ट है इनका उल्लंघन किया है और डब्ल्यूटीओ के जो इंटरनेशनल एक्ट्स हैं उनका भी उल्लंघन किया है। तो भारत जो है इसको लेकर काफी कंसर्न है और आगे आने वाले समय में हो सकता है कि भारत इसको इंटरनेशनल मार्केट के अंदर या फिर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो है वहां पर इसको चैलेंज कर सकता है। तो पाकिस्तान वाकई में कहीं ना कहीं इंडियन मार्केट जो है इसको खराब करने की कोशिश कर रहा है। आप लोग हमारे 75 डेज हार्ड चैलेंज के साथ में जुड़ सकते हैं। आप लोगों को कूपन कोड यूज करना है चैलेंज, जिससे आप लोग को 75 टेक्निक्स बताई जाएंगी कि आप लोग कैसे इस एडिक्शन से बाहर निकल सकते हैं। लेकिन केवल यही नहीं कि आप लोग पॉर्न एडिक्शन से बाहर निकलेंगे, आपको विल पावर, कंसंट्रेशन, आपको लाइफ स्टाइल जो है पूरी की पूरी चेंज मिलेगी। 75 रियल स्टोरीज हमने यहाँ पर डिस्कस की है कि आप लोग देखिए, इन लोगों को देख सकते हैं कि इन्होंने अपनी जिंदगी के अंदर क्या कुछ फेस किया था इस एडिक्शन को लेकर। तो आप लोग वो चीज फेस ना करें, तो आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिए इस कोर्स को। अभी आ, काफी डिस्काउंट चल रहा है होली के ऊपर, तो आप लोग इसको जरूर ज्वाइन कीजिएगा। आप लोग टेलीग्राम पर मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, दीपक इंदौरा ऑफिशियल। यहां पर आप लोग को लेक्चर की pdf और अदर जो डिटेल्स हैं वो भी अवेलेबल हो जाती हैं। चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।